सो हेलो गाइस, क्या हाल चाल है सभी लोगों के, स्वागत है सभी का एक और वीडियो में। आज मैं चुका हूँ पायलट प्लाजा में और ये वाला मैच ऑफ कोर्स यार सोलो ही है। अगर तुम्हें लग रहा है सोलो से स्क्वाड तो नहीं, सोलो ही खेल रहा था मैं। और इस वाला मैच में मुझे एक ऐसा प्लेयर मिलेगा ना, तुम कहोगे भाई क्या प्लेयर है यार, मतलब लिटरली तुम मेरा गेम प्ले एक तरह से भूल जाओगे, लेकिन उस बंदे की सच में तुम तारीफ करके जाओगे। और मैं खुद कर रहा हूँ तो तुम्हें भी ऑफकोर्स वो बंदा पसंद आएगा। लेकिन अभी इस बंदे पर ध्यान दो, यानी कि मेरे पे नीचे की तरफ देखो मेरे को फुटस्टेप्स आते हैं और मैं कंफ्यूज था, अब नहीं हूँ, अब पता चल चुका है सामने तो बंदा है और देखना क्या ही कूदेगा भी है। मेरा कुछ बिगाड़ तो नहीं पाया है बंदा, बट जो भी हो इसने जंप बड़ी कमाल की मारते बिल्कुल स्टाइल में, सीधा सीधा जा रहा था एकदम से पीछे मुड़ा कूद के। पर भाई वो किस काम आई तेरे यार, वन एचपी तो बच रहा होगा ये। जो भी हो इस बंदे को मारने के बाद मैं अपनी इसकी लेकर इस दूसरी वाली बिल्डिंग की तरफ आ गया। मुझे लगा था बस एक ही बंदा यहाँ पर आया होगा और अभी तक भी ऐसा ही लग रहा था because footstep नाम का कुछ आ ही नहीं रहा ना। यहाँ से मैंने एस डाली क्योंकि सोलो में ये सबसे इंपॉर्टेंट गन है मेरे भाई। और अब अब कुछ सुनता है और मैंने मिनी मैप में देखा तो फुटस्टेप आ रहे थे। मिनी मैप में भी देखना पड़ता है मुझे क्योंकि कभी कभी ना भाई आसपास सराउंडिंग्स में ना कुछ ना कुछ कुछ भी आवाज़ आ जाती है और ऐसा लगता है कि हाँ गेम में शायद आए हो गया। ऐसा बहुत बार मेरे साथ होता है, क्या बोला मैं, होता है, इसलिए मेरे को मिनी मैप भी देखना पड़ता है। और यहाँ पे पक्का एक बंदा है, बस मुझे ये देखना था ये कहाँ पर कैंप कर रहा है। ग्रेनेड में टॉस करा, नीचे ही था यार ये। और देखना वो समझदार था बंदा, पर इतना समझदार नहीं कि खुद आके फाइट कर ले। कैंप क्यों कर रहा है भाई यार, आई हेट कैंपर्स। मुझे पता था इसकी डीपी रुकनी है नहीं और मैं अगर मिनी फोर्टीन रिलोड करने गया तो दिक्कत हो जाएगी। तो एक एस्टल के मेरे पास सहारा था। जो भी हो दो किल्स करने के बाद शायद से मैंने गाड़ी उठाई और अब देखना मेरे कहीं से गोली पड़ती है और इतनी दूर से पड़ती है कि बस तुम विश्वास नहीं करोगे। देखना अभी तो मैं बिल्कुल शांति से जा रहा था, एक ये पड़ी आई ना हल्की सी आवाज़, दूसरी ये पड़ी और मैं घबरा गया कि ये कहाँ से पड़ी यार, कुछ तो आवाज़ आई। सबसे पहले तो मैंने गेम खेलता तो इग्नोर कर दिया कि ऐसे बहुत बार ग्लिचेस हो जाते हैं गेम में भी, अपने आप ही अपने आप भी आवाज़ आती है भाई, ऐसे ऐसे ग्लिच भी देख रखे मैंने, लेकिन इस बार सच में था। देखो गाड़ी की हेल्थ बिल्कुल वन परसेंट कम हुई है और ये बॉट फायर देने का ट्राई कर था, लेकिन इस बेवकूफ़ को पता नहीं मैं इतना पक चुका हूँ, बोट्स को भी रियल प्लेयर समझ लेता हूँ आज के टाइम में मैं। पर पर ये वाला बॉट कुछ ज़्यादा तगड़ा है। ओ भाई भयंकर डैमेज दे रहा था ये, लिटरली क्या बताऊँ, कोने कोने से मारने का ट्राई कर रहा है। बट कोई नहीं, अपनी रिलोड हो चुकी है, अब इसको खत्म है ये। बढ़िया कंपटीशन दिया बंदे ने, पर आखिर में तुम्हारा भाई इस बंदे से जीत जाता है। और यहाँ से मैंने फटाफट सेवन के एमओ उठाए और अब देखना मैं हील वगैरह कर रहा था और साइड से ये सामने की तरफ फाइट हो रही है, जो पिंक वाला घर है, जितना हो सकता है वहीं पे बंदे गोली चला रहे होंगे। और देखना वो देखो अचानक से दरवाजा खुला तो मुझे लगा बंदा इस तरफ आएगा तो मैं बिल्कुल देख लूंगा उसको। मुझे ये लग रहा था वो टिप्स एंड ट्रिक्स अप्लाई करेगा दरवाजा। यस माय फ्रेंड, मुझे लगा था भाई दरवाजे पर चढ़ेगा, लेकिन फिर मैंने सोचा यार अब शूट तो करूंगा मैं, मेरा मन था पूरा शूट करने का, तो मैंने दरवाजा ही तोड़ दिया। अब मुझे पता वो बंदा उस तरफ है, इससे पहले वो वहां से निकल जाए, नौ दो ग्यारह हो जाए, मैं गाड़ी लेके सीधा वहीं पे पहुंचता हूँ।
और अगर तुम गौर से देखो तो देखो वो विंडो के पास टीपीपी लेता दिख रहा था, हल्का सा दिखा था मुझे। तो मैंने सोचा ठीक है बेटा ऊपर ही रहिए, बस मैं आ ही रहा हूँ ऊपर। मैंने सोचा था मैं ऊपर जाऊंगा, पर भाई साहब what a surprise attack. इस बंदे ने एक बार एक तरह से दो बार सरप्राइज कर दिया। एक तो एकदम से ऊपर से नीचे आया, उसके बाद भाई साहब इस बंदे ने दो सेकंड में मेरी सेवेंटी परसेंट हेल्थ कम कर दी थी। उसके बाद तीन सेकंड में ये कुछ डैमेज ही नहीं दे पाया। तुम देखना टेन एचपी हो गई थी मेरी, उसके बाद ये कुछ करता ही नहीं है भाई। समझ नहीं आया इतना बढ़िया प्लेयर आखिर में कैसे डैमेज दे पाया, या फिर मैं कुछ ज़्यादा प्रो हूँ। छोड़ो यार, इन बंदों को मारने के बाद मैं अपनी गाड़ी लेकर इस डिस्ट्रिक्ट की तरफ ही आ चुका था। यहीं से मेरे को गन शॉट्स की आवाज़ आई थी, तो मैंने सोचा ठीक है अब यहीं से निकल लेते हैं। अब यार जोन आ चुका है, अब तो जोन की तरफ चल लो, या फिर इस अपार्टमेंट में मरना है मुझे। अब ये तो मैं समझ चुका था यहाँ पे कोई रियल प्लेयर तो है, लेकिन ये बोट जैसे दिखाना हल्का सा मैं निराश हुआ और इरिटेट भी हल्का सा। ये बोट की टिक टिक बड़ी परेशान करती है भाई, इससे बड़ी ऑटो स्प्रे मार लो यार, बस डैमेज कम जाना चाहिए। यार इतनी जल्दी प्रोन हो जाओगे तो कैसे चलेगा, पहले खड़े खड़े थोड़ा डैमेज दो, उसके बाद प्रोन हो। अब मुझे पता था ये सुअर मुझे परेशान करने वाला है, इसको खत्म करते हैं। फायर ह्यूमन नाम भी ऐसे रखेंगे कि सच में विश्वास हो जाए रियल प्लेयर है जो भी हो। अब फाइनली गाइस, फाइनली वो दिन वो टाइम आ चुका है जब मैं गाड़ी लेकर जोन की तरफ जाऊंगा। Thank God. अरे छोड़ो, अब देखना यहाँ मुझे कितनी दिक्कत होने वाली है यार। लिटरली एक भी गोली का डैमेज रजिस्टर नहीं हुआ, तो मैंने सोच लिया कि इसी गन का मेरे को इस्तेमाल करना पड़ेगा, बिकॉज एम फोर से मारता तो तुम्हें भी पता है मैं मर जाता यहाँ पे। और भाई जायज़ था मेरा एस्टल के चलाना, बिकॉज मैं इस बंदे को इतना डैमेज दे चुका था कि दो बंदे मर जाए, पर डैमेज रजिस्टर ही नहीं हो रहा था। गेम भी नहीं चाहता मैं जीतूँ, इट्स ओके. मैं देखो आगे से गाड़ी ले लेता हूँ। थर्ड से होता होता मैं ये वाला ड्रॉप लूटने आया। अब ये तो लूट चुका था, फिर मैंने देखा पीछे बिल्कुल नया ताज़ा ड्रॉप आया, भाई बासी माल क्यों लूटना। तो मैं आया यहाँ पर, मैंने ड्रॉप लूटने का ट्राई करा। यहाँ पर एक पद्दड़ गन थी जो कि मुझे बिल्कुल नहीं चाहिए, और कहीं से गोली पड़ी। ओ भाई इस बंदे की रिलोड पे नहीं जाती तो मैं खत्म था यहाँ पे। और डैम क्या ही बचा हूं मैं, वो बंदे ने कमाल का स्प्रे मारा, बच गया हूं। थोड़ा आगे चलते गेम में, यहाँ किसी गन शॉट्स की आवाज़ आई थी तो मैंने सीधा गुड पार्ट पर स्किप करा। और वो देखो लेफ्ट से आने का ट्राई करता है, और मुझे लगा भी इस वाले रूम में आएगा, तो मैंने मोली फेंकी। अब मुझे पता था ये एक दरवाज़ा बच रहा है तो यहाँ से आएगा ये, ऑफ कोर्स। तो मैंने वहां भी मोली फेंक दी और अभी यहाँ से आता है। क्या बनता है यार, बेशरम है, आना जरूर है इसको। अब आएगा एक किल्स लेने, लेकिन मेरे पास तीसरी मोली होती है ना तो मैं यहाँ पे भी फेंक देता। सारी ओपनिंग सारी एंट्रीज पे ना मैं यही करता, बट क्या कर सकते हैं। इस बार मेरे पास एक ग्रेनेड था, अंदर आया एस्ट्रल के पास देखेंगे एक चिल है।
डैमेज गया, here we go. इसको मैंने इसी की चटनी का स्वाद चखाया यहाँ पे। बहुत अच्छा, इतना संतुष्ट फील होता है इन जैसे एस्टल के वाले बंदों को मार के। अब मैं देखो जोन में आ चुका था, अभी तक तो नहीं आया था, मैं जोन की तरफ जा ही रहा था कसम से। इस बार तो क्या मतलब क्या था ये बंदा, नहीं मतलब क्या था ये, और नाम भी इतना सुंदर रख रखा है। मतलब यार गोली चलानी है, बॉट फायर प्री फायर देना है तो एक दो गोली चला के भी समझ जाता है बंदा, और अगर ऑटो पे चलानी थी तो मेरे पे चला देता ना। कैसे कैसे बंदा है, इट्स ओके. अब मैं सोचा ठीक है अब मैं जोन, अरे यार जाने दोगे कि नहीं जोन में प्लीज़, अब मेरे को जोन में जाना है। फर्स्ट एड लगाई मैंने फटाफट, और मेरे को लग रहा था बंदा सीधा इस दरवाजे पे आएगा स्की कर कर, बट नहीं, एक तो ये जोन भी आ रहा ना ऊपर से। नहीं साहिल ये बंदा दिक्कत देगा। मैं सोच रहा था कि उन्हें इस पत्थर पे रुक जाऊं और इस बंदे को पहले जोन में जाने दूं, स्पॉट कर लूं या तो इसको और उसके बाद निकलूं, बट ये बंदा स्पॉट ही नहीं होता। मेरे को हल्का शक उस पेड़ पे गया हल्का सा, लेकिन नहीं वो बस मेरा वहम था, मुझे ऐसा लगा वो घास वगैरह थी तो मेरे को ऐसा लगा वही होगा। अब मैंने सोचा कोई नहीं, जल्दी से इस ब्रिज से होते निकल जाता हूँ। ग्रेट, फिफ्टी परसेंट तो दे दिया डैमेज। और मुझे लगा था बंदा हील करेगा, लेकिन लेकिन भाई साहब बंदे ने बिल्कुल सही मौके पर अटैक कर दिया। बहुत बड़ा रिस्क लिया इसने भी, क्योंकि मेरी भी अगर एक दो गोली और लग जाती तो ये खत्म हो जाता, बट बंदा खेल गया। सही में कहना पड़ेगा, जो भी हो नहीं करता किचन डिनर। ये वाला मैच मैं देखो डुओ खेल रहा था और मैं आया था फैक्ट्री में। पिछला मैच में हारा, लेकिन ये वाला मैच देखना कितना बढ़िया तरीके से मैं जीतने वाला हूँ। उधर तो मेरे को शॉर्ट गन वगैरह मिलती है। मेरे लेफ्ट में एक बंदा उतर चुका था, या फिर तुम बंदी भी कह सकते हो। इस तरफ इसका टीममेट है जो कि मेरे टीममेट ने बहुत ओपी किल चोरी करा। इट्स ओके, कोई नहीं, अभी भी ऊपर एक टीम है तो मुझे दो तीन किल्स इजीली मिल सकते हैं। शायद से आप लोगों के सामने वो बंदा दिख चुका होगा। मैंने सोचा पहले यहीं से ही थोड़ा शूट करने का ट्राई करते हैं। एक शॉटगन तो लग चुकी है, मुझे पता है दूसरी में हो जाएगा काम इसका। और ये वाली आउटफिट मुझे बहुत पसंद है, बट टेंशन नॉट, ये वाली आउटफिट तो मेरे पास खुद की भी है यार। मैं तुम्हें पता है आउटफिट वगैरह चोरी तो करता हूँ नहीं, तो मैंने वो नहीं उठाई वहाँ से। अब मैं देखो फैक्ट्री की तरफ जाता हूँ बिकॉज अभी भी वहाँ पर एक टीम है। ये देखो आपको दोनों बंदे दिख, भाई साहब दोनों मेरे टीममेट ने और मैंने एक साथ टोम्बी चलाई, क्या ओपी साउंड आ रही थी यार। और ये दोनों बंदे पता नहीं कहीं देख रहे थे। लगाने थे इस वाली शॉटगन से मैं इनको मार पाऊंगा, बट वही है ना, ये वाले एक बार हेड पे लग जाती है तो काफी आसान बन जाता है। यहाँ से मैंने स्किल उठा ली जिससे आगे मुझे दिक्कत ना होए। मैं गाड़ी लेकर इस वाले गैराज के पास आया, गाड़ी लेनी है ना, एक सेकेंड। ओहो देखो मेरे को एंगल मिला था, पर वो बंदा तभी के तभी अपनी पोजीशन चेंज कर लेता है। देखना मैं फर्स्ट लगाता हूँ ना तभी वापस एंगल, यही होता है भाई जब तुम कुछ और कर रहे होते ना तब प्रॉपर एंगल मिलेगा, लेकिन जैसे ही एम करने जाओगे तो बंदा वहां से हट जाएगा। अच्छा ओके, अब मैं ही निकलता हूँ अंदर की तरफ।
कुछ ज़्यादा जल्दी नोक हो गए ये। एस्टल के मैंने इसलिए चला दी जिससे खौफ बन जाए, थोड़ा बंदा डरे कि हाँ मेरे पास भी, ओ इसके पास भी शॉटगन है यार। देख रहे हो कितना सोच विचार करके मेरे को फाइनली एस्टल के चलानी पड़ती है, सिर्फ उन बालकों की वजह से जो कमेंट करते कि भाई एस्टल के मत चलाओ। कोई नहीं, इट्स ओके, मैं सबका मन रखने का ट्राई करता हूँ यार। मैं गाड़ी लेकर देखो आ चुका था थोड़ा स्टेडियम के पास, यहाँ पर ड्रॉप वगैरह आ रखा है और एक मिरांडो मुझे स्पॉट हुई सामने की तरफ, और इनको हम इनको भी हम स्पॉट हो चुके थे, लेकिन अगर आपने गन शॉट्स की आवाज़ सुनी हो तो हाँ जी, यहाँ लेफ्ट से देखो सरप्राइज डैम भी चलते हैं और वहाँ मुझे एक बग्गी भी स्पॉट हो चुकी थी, तो मैं समझ चुका था जितना सकते बंदे वहीं होंगे। टीममेट क्या कर रहा है मेरे दोस्त, बैठना सामने देखो। अब, अब शायद आपको वो बग्गी स्पॉट, यार पीपी भाईजान की आवाज़ इतना इरिटेट करती है ना मेरे को। हाँ यही बंदा था जो कि पीपी भाईजान नहीं एम फोर चला रहा था। अब थैंक गॉड टीममेट नोक हो गई, नहीं तो ये वाला किल सच में निकल जाता। बहुत ही अमेजिंग। अब देखना वो मिरांडो वाले बंदे तो निकल चुके थे, तो मैंने सोचा ठीक है आराम से रिवाइव कर लेते हैं, पर कुछ सुनो, यप यही है वो मिरांडो वाले बंदे जो कि साइड में एम फोर चला रहे हैं। देखना तुम्हें जस्ट आवाज आने वाली है। बंदे रश कर चुके थे, तो मैंने सोचा अभी वो उतरेंगे इतने में मैं ग्रेनेड वगैरह टॉस कर लेता हूँ, जैसे पास आएंगे मैं ग्रेनेड फेंक दूंगा। और अब देखना बहुत ही फनी इंसिडेंट होने वाला है।
अबे यार फिनिश करेगा ये फिनिश करेगा।
बिल्कुल बिल्कुल फिनिश कर दिया, लेकिन ओपोनेंट ने नहीं, टीममेट नहीं यार, मैंने फेंक ही दिया ग्रेनेड, क्योंकि जैसे टीममेट ने कहा कि फिनिश कर देगा तो वो बंदा ऑलमोस्ट फिनिश करने वाला था, तो मैंने सोचा इस ग्रेनेड से वो दो बंदे भी खत्म हो जाएंगे, टीममेट को तो मरना है ही, तो क्यों ना अपने ग्रेनेड से ही मार दे। कितना कितना सेल्फिश हो यार मैं, जो भी हूँ यार, दस किल मेरे हो जाता है। अब मैंने सोचा बहुत बकवास हो चुकी है, गाड़ी लेकर क्यों ना यहाँ से जोन की तरफ निकल लेते हैं। पर आज पता नहीं बंदों को क्या हुआ भाई, इनको जोन के बाहर ही लड़ना है तो मरो अब। अब मैं एम करने का, बट वो देखो बंदा गाड़ी में बैठ चुका है। बहुत ही सही उतारा उस बंदे को, उससे पछतावा हो रहा होगा कि भाई फालतू में जोन के अंदर, जोन के बाहर नहीं रहना चाहिए, जोन के अंदर जाके फाइट लेनी चाहिए। तो मैं भी जोन के अंदर निकलता हूँ, इससे पहले मुझे कोई पीटता। अब मैं यहाँ पे आ चुका था, मेरे अलावा तीन बंदे बच रखे थे, जिनमें से कि एक बोट होता है। हाँ उस बोट को मैंने मारा था, तभी मेरे बारह किल्स हो जाते हैं। और अब मैं वेट कर रहा था एक टीम का कि भाई आखिर के जो दो बंदे हैं, काशी एक डुओ हो। एंड कॉन्ग्रेचुलेशन टू मी, मेरे यहाँ पे इंग्लिश में फोर्टीन किल्स तो हो ही जाएंगे शायद से। और स्प्रे देखना एक बार
ये बंदे
गाइस, चार पांच गोली तो लग गई थी, थोड़ा सा और टाइम मिल जाता ना तो मैं इसको उतार देता, लेकिन इन्होंने मुझे टाइम दे दिया। बड़ा ही नकली ड्राइवर था बे, पक्का
लास्ट वन।
पक्का उसका टीममेट उसको गाली दे रहा होगा। और देखना जिस तरह से बंदा मेरे को देख रहा है, वो देखो किस तरह से शक्ल दिखा रहा है भाई, प्रॉपर मेरे को लग रहा था उस पास कोई ना कोई स्नाइपर है। तुम बस एक बार देखना उसकी बॉडी लैंग्वेज। ग्रेनेड में क्या बोला <laughs> फेंका मैंने, देखो वो देख
एडब्ल्यू है।
कहा था ना मैंने, इससे मैंने रिस्क नहीं लिया, मैंने सिर्फ स्प्रे मारा तभी कि तभी मैं कर, वो हो गया, क्राउच हो गया, जिससे मेरे को पता चल सके उसके पास ए है कि नहीं। और बिल्कुल मैं कितना सही प्रेडिक्ट करा यार। और अब बस मैच खत्म है।
खत्म।
और यार करते हैं किचन डिनर ऑसम ग्रेनेड के साथ ये वाला मैच को मैंने खत्म करा। जरूर तुम्हें आज का गेम प्ले पसंद आएगा, जरा सा भी मजा आया और आप लोग ऐसी गेम प्ले देखना चाहते हो pubg mobile lite के, तो जरूर सब्सक्राइब कर के जाना इस चैनल को। वीडियो को आप लोग लाइक कर सकते हो। मैं तुम लोगों से कल मिलूंगा, बाय बाय।